हेलो लर्नर्स, ये Excel with Habeeba है। आज का class aims and objectives of learning social sciences, इसका मतलब है सामाजिक विज्ञान सीखने के लक्ष्य और उद्देश्य के बारे में समझेंगे। लिखना सीखने के उद्देश्य क्या है? याद करना, समझना, लागू करना, विश्लेषण करना, मूल्यांकन करना, सृजन करना। चलिए इनको समझते हैं। उससे पहले सामाजिक विज्ञान सीखने के उद्देश्य का मतलब जानते हैं। सीखने के उद्देश्य को पाठ्यक्रम के अपेक्षित परिणाम को प्रदर्शन योग्य कौशल या ज्ञान के संदर्भ में स्पष्ट रूप से परिभाषित करना चाहिए, जो शिक्षार्थी द्वारा प्रदान किए गए निर्देश के परिणाम स्वरूप प्राप्त किया जाएगा। वे हमारे पसंद का मार्गदर्शन करते हैं। जब हमारा फोकस स्पष्ट होता है तो हम और हमारे शिक्षार्थी दोनों आसानी से वहाँ पहुँच सकते हैं। अच्छी तरह से परिभाषित और स्पष्ट शिक्षण उद्देश्य महत्वपूर्ण है क्योंकि वे छात्रों को एक स्पष्ट उद्देश्य प्रदान करें जिस पर वे अपने सीखने के प्रयासों पर ध्यान केंद्रित कर सकें। शिक्षण सामग्री और गतिविधियों के हमारे चयन के बारे में सूचित करें। हमारी परीक्षण और मूल्यांकन रणनीतियों का मार्गदर्शन करें। अच्छी तरह से लिखे गए सीखने के उद्देश्यों में अवलोकनीय व्यवहार शामिल होना चाहिए जिससे मापा जा सके। सीखना और समझना, लर्निंग एंड अंडरस्टैंडिंग, सराहनीय शिक्षण लक्ष्य हैं। प्रशिक्षण दल अक्सर सीखने के उद्देश्यों को लिखने के लिए अपने अच्छे पुराने अनुदेशात्मक डिजाइन स्टैंड बाय ब्लूम के टेक्सोनॉमी पर निर्भर रहते हैं। एक्शन दैट मीन्स क्रिया, क्रियाएं जो ब्लूम के वर्गीकरण के भीतर संज्ञानात्मक डोमेन से मेल खाती हैं, अधिक विशिष्ट और उपयोगी हैं। अब हम लोग ब्लूम टेक्सोनॉमी के उसी उद्देश्यों के बारे में समझेंगे एक एक करके। पहले रिमेम्बरिंग, दैट मीन्स याद करना। सामाजिक विज्ञान, हम लोग social science के मेथडोलॉजी वाले हैं, इसलिए हम लोग सामाजिक विज्ञान के एग्जाम्पल्स के द्वारा, उदाहरण के द्वारा समझेंगे। सामाजिक विज्ञान में तथ्य, थीमों, थीम भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अवधारणाओं, सिद्धांतों, सामान्यीकरणों, सिद्धांतों, मॉडलों और संरचनाओं और ज्ञान के अन्य हिस्सों को प्राप्त करना था, याद करना और पहचानना, यह शिक्षार्थियों को सामाजिक विज्ञान को समझने में मदद करता है।
सीखने का उद्देश्य का उदाहरण समझते हैं। प्राकृतिक संसाधन और मानव संसाधन के दो दो उपयोगों सूचीबद्ध करना, ये एक उदाहरण है। इसका विशेषता क्या है? स्मरण करना और पहचानना, दोनों के बीच में अंतर समझेंगे और उसको स्मरण भी कर पाएंगे रिमेम्बर, याद करने के द्वारा। इसके बाद है याद करने के बाद समझना, अंडरस्टैंडिंग। शिक्षार्थी विभिन्न शिक्षण अधिगम स्थितियों में अर्थ का निर्माण करता है। वह समझता या समझती है कि क्या वह विभिन्न अवधारणाओं और ज्ञान के अंशों, समझ के समर्थन, तार्किक और अमूर्त सोच को सहसंबंधित और जोड़ सकता है कि सक, और सकती है, जाना जा सकता है। सीखने का उद्देश्य का उदाहरण देखते हैं। मृदा निर्माण में शामिल विभिन्न चरणों का सारांश, आर्थिक एवं सामाजिक मुद्दों का वर्णन करें। इसका विशेषता क्या है? व्याख्या करना, परिभाषित करना, उदाहरण देना, वर्णन करना, अनुमान लगाना, पहचानना और संबंध करना, दोनों का बीच का संबंध देखना, व्याख्या करना इनके उदाहरण है और इनका विशेषता है। अब आते हैं आवेदन करना। शिक्षार्थी तथ्यों, अवधारणाओं, सिद्धांतों और सिद्धांतों को सिद्धांतों का उपयोग कर सकता है और अर्जित ज्ञान और उसकी समझ को परिचित स्थिति पर लागू करने के लिए नई स्थितियों में समस्याओं को हल कर सकता है। मतलब learner can use facts, facts को यूज़ करना, कॉन्सेप्ट्स को, प्रिंसिपल्स को, थ्योरीज को, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के सिचुएशंस में इन चीज़ों को अप्लाई करके नॉलेज गेन कर सकता है, अंडरस्टैंडिंग पा सकता है डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में इन चीज़ों को डाल के, अप्लाई करके। ना सीखने का उद्देश्य का उदाहरण देखते हैं। वर्तमान राजनीतिक मुद्दों का उपयोग करके गतिविधि पर प्रदर्शन करना, इसका विशेषता क्या है? समस्याओं को हल करना, प्रदर्शित करना, गणना करना, संकलित करना, वर्णन करना, निर्माण करना होता है। ना विश्लेषण मतलब एनालाइजिंग। सामाजिक विज्ञान में सीखी गई जानकारी को विश्लेषण करने के लिए सामग्री या अवधारणाओं को भागों में तोड़ना, यह निर्धारित करना कि भाग सम, समग्र संरचना या उद्देश्य पर एक दूसरे से कैसे संबंधित या अंतर संबंधित है। To analyse the learner learned information in social sciences, that means breaking material और concepts into parts, छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट के चीजों को समझना।
उन चीज़ों को जोड़कर तोड़कर समझना। सीखने का उद्देश्य का उदाहरण समझते हैं यहाँ। किसी समाज में लोगों के व्यवहार की व्याख्या करना, इसका विशेषता क्या है? अंतर करना, तुलना करना, तुल जांच करना, व्यवस्थित करना, आलोचना करना, पता लगाना, बहस करना, डिस्कशन, विश्लेषण करना, वर्गीकृत करना और भेदभाव करना, डिस्क्रिमिनेट, कैटेगराइजिंग करना और डिस्क्रिमिनेट करना। ना मूल्यांकन, इवैल्यूएटिंग। सामाजिक विज्ञान में मानदंडों और मानकों के आधार पर निर्णय लेने के लिए सिफारिश और रिपोर्ट कुछ ऐसा उत्पाद है जिन्हें मूल्यांकन की प्रक्रिया को प्रदर्शित करने के लिए बनाया जा सकता है। To make judgments based on criteria and standards in social science, recommendations and reports are some of the products that can be created to demonstrate the process of evaluation. So सीखने का उद्देश्य क्या है यहाँ उदाहरण समझते हैं। किसी भी बयान पर टिप्पणी करना, बयान को सही ठहरा रहे हैं, इसका विशेषता क्या है? न्यायाधीश, भविष्यवाणी, संशोधन या अंतर, चयन, निर्धारण और मूल्यांकन, बचाव या चयन, माप, निष्कर्ष, औचित्य, निर्णय और आलोचना, ये सारे उसके विशेषता हैं। कमेंटिंग ऑन एनी स्टेटमेंट, ये लर्निंग ऑब्जेक्टिव है। बच्चे कुछ देखने के बाद उसके बारे में उस स्टेटमेंट्स दे के उसको जस्टिफाई करेंगे, अगर वो सही है तो सही जस्टिफिकेशन करेंगे, आलोचना करेंगे। लास्टली आखिर में सृजनात्मक, दैट मीन्स क्रिएटिंग। सामाजिक विज्ञान में सीखी गई जानकारी का उपयोग करके नए विचारों और जानकारी तैयार करना, इसका मतलब है सृजन का तात्पर्य किसी की अत्यधिक कल्पना के माध्यम से डिजाइनिंग, योजना बनाना, लिखना, निर्माण करना और उत्पादन करना है। To create new ideas and information by using learned information, सीखी गई चीज़ों से उनका खुद का निर्णय करके चीज़ों को प्रस्तुत करना, डिजाइन करना, प्लानिंग करना, उसका कंस्ट्रक्शन करना, उनका इमेजिनेशन, सोच को दर्शाता है। सामाजिक विज्ञान में कुछ ऐसे विषय हैं जहां शिक्षार्थी को डेटा इकट्ठा करने, विभिन्न स्रोतों से जानकारी इकट्ठा करने और अवधारणा की विस्तार से समझ पैदा करने के लिए कुछ गतिविधियां दी जा सकती हैं।
सीखने का उद्देश्य देखते हैं यहाँ उदाहरण के साथ। संसद जीवनी भूमि गठन पर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार करें, कर रहे हैं, कर सकते हैं। सौर मंडल को दर्शाते हुए एक नाटक का मंचन कर सकते हैं। इसके विशेषता यहाँ क्या है? उपयोग करना, आविष्कार करना, डिजाइन बनाना, उपकरण बनाना। अभी इसका निष्कर्ष क्या है इन सारे उद्देश्यों का समझते हैं। Let's have the conclusion here. क्रिया जितनी अधिक विशिष्ट होगी, प्रशिक्षण समाप्त होने के बाद शिक्षार्थी उतना ही अधिक स्पष्ट रूप से समझ पाए, समझ पाएंगे कि उनसे क्या उपेक्षा की जाती है। निर्देशात्मक डिजाइन, डिजाइनरों को इन क्रियाओं के बारे में सोचने में समय लगाना चाहिए जो सीखने के उद्देश्यों पर एक बड़ा हिस्सा बनेगा। The more specific the verb, the more clearly learners will understand what is expected of them. Once the training ends, instructional designers should invest the time thinking about these verbs, which will form a large part of the learning objectives. Now, Bloom का वर्गीकरण सीखने के उद्देश्यों को विकसित करने में मदद करने के लिए एक शक्तिशाली उपकरण है, क्योंकि यह सीखने की प्रक्रिया की व्याख्या करता है। इससे पहले कि आप किसी अवधारणा को समझ सकें, आपको उसे याद रखना होगा। Understand and remember. किसी अवधारणा को लागू करने के लिए आपको पहले उसे समझना होगा। किसी प्र-, प्रक्रिया का मूल्यांकन करने के लिए आपको उसका विश्लेषण करना होगा। ये एक सटीक निष्कर्ष निकालने के लिए आपको संपूर्ण मूल्यांकन पूरा करना होगा। I hope you understand, आपको ये लेसन समझ आया होगा। इसी आशा के साथ अगली क्लास में आपसे मिलूंगी। If you like the class, please do like, share, subscribe and comment below. Thanks for your attention and time. Happy learning.